हेलो बच्चों, अब दो हफ्ते के आसपास का समय रह गया है। आज के बाद तो पंद्रह दिन है, जो परसों संडे आएगा उसके बाद एक संडे और फिर एक संडे आपका NEET एग्जाम। अब आपको बहुत अच्छी खासी Strategy चाहिए जो आपको एक तरह से आपके मार्क्स को इनहेंस कर दे। इसी Strategy पे मैं काम कर रहा हूं। अगर हमारे थोड़े एफर्ट से कुछ मार्क्स बढ़ जाए तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। एटलीस्ट उन बच्चों को जो हमारे लिसनर हैं, सबके मार्क्स बढ़ जाएंगे तो सात सौ बीस वाले का क्या होगा, वो तो हाईएस्ट पे होता है। तो सबका नहीं होता पॉसिबली, और सब बात मानते भी नहीं है, ये भी आप जान लो। आ, मैं अभी कल कुछ बच्चों से मिला जो हमारे हॉस्टल्स के थे और वो जा रहे थे घर। So they claim that you know most of the students those who are performing somewhere around three hundred और less than that, they assume that they are not going to select, और वो कहीं ना कहीं B S C U S C में एडमिशन ले लिया और प्लान भी करने वाले हैं, और कुछ तो रीड्रॉप का प्लान कर चुके हैं। तो ये एक, एक चंक है, एक नंबर है, और एक नंबर ऐसा है जो ये ध्यान ही नहीं दे रहा कि मेरे मार्क्स कितने आ रहे हैं, सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। वो बस हर टेस्ट, हर टेस्ट को एक अपना फाइनल NEET टेस्ट एज्यूम करके चल रहा है। तो मेरा जो ये वीडियो है ये आप लोग के लिए समर्पित है कुछ Planning. अब एक्चुअली मैंने आप थंबनेल पे देखा हो फिफ्टींथ Planning, बेसिकली फिफ्टीन डेज बचा हुआ है, तो आज पंद्रहवां एक आपको तरीका बताऊंगा। कल के वीडियो में फोर्टीन्थ वाला होगा, उसके बाद थर्टीन्थ वाला, ऐसे करके आखिर में एक बताऊंगा एक दिन पहले। तो बेटा ये वीडियो आप प्यार ध्यान से सुनिएगा, और अगर अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सेवन थर्टी पी एम पे लाइव क्लास होती है मेरी, उस लाइव क्लास में आप जुड़िए, आपको फ़ायदा करा के दूंगा। अगर आप अपने देश में देखोगे, अपना जो हिंदुस्तान है ना, इसमें एक से बढ़ के एक एग्जाम्पल है, एक से बढ़ के एक सक्सेस स्टोरीज है, एक से एक बढ़ के एक ऐसे लास्ट मोमेंट स्टोरीज हैं जिससे तुम बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो सकते हो। आज आ, मैंने एक बच्चे के बारे में मैंने कुछ दिन पहले बात किया था, Diksha Joshi, जो आई ए एस एग्जाम में यूपीएससी में नाइनटीन्थ रैंक लेके आई। उसके NEET एग्जाम में फोर हंड्रेड समथिंग मार्क्स थे, मुझे अच्छी तरह याद है, and she joined a crash course only. और उसके बाद उसने एक private MedicalCollege Jolly Grant Dehradun में है, उसमें एडमिशन लिया। वहां पे वो गोल्ड मेडलिस्ट रही। और उस बच्चे ने बड़े बड़े धुरंधर, IIT topper, EngineeringCollege topper, MedicalCollege topper, जो जिस एग्जाम में बैठते हैं और दो दो तीन तीन साल की प्रिपरेशन के बाद बैठते हैं, उन सारे बच्चों को बीट करते हुए ऑल India नाइनटीन्थ रैंक लेके आई। ये एग्जाम्पल अपने आप में बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, इसे आप छोटा नहीं मान सकते हैं। अगर आप इस एज में नहीं जान पा रहे तो अपने पेरेंट्स से बात करिए और पूछिए, देखिए उसके सक्सेस के मायने क्या है।
ऐसे एग्जाम्पल्स आप लोग के सामने हैं और इस टाइम ये एग्जाम्पल आप दूसरों के लिए बन सकते हो। अगर अगले पंद्रह दिन को अपने बेस्ट पंद्रह दिन बना दिया आपने, तो जिंदगी में कुछ भी आपको असंभव नहीं लगेगा। अब मैं Strategy बता रहा हूं। हम आम तौर पे जो अपना पेपर अटेम्प्ट करते हैं उसमें सबसे पहले वन गो में हम स्टार्ट कर लेते हैं पेपर अटेम्प्ट करना। बायोलॉजी से स्टार्ट करते हैं, फिर केमिस्ट्री पे जाते हैं और लास्ट में फिजिक्स पे जाते हैं। कई बार ऐसा होता है फिजिक्स के लिए हम सिर्फ एक घंटा बचा पाते हैं, कई बार फिफ्टी मिनट्स बचा पाते हैं, और उसमें रिवीजन करना क्या, सॉल्व करना क्या, एक वन गो में चलते रहते हैं, जो हो रहा उसे कर रहे हैं, जो नहीं हो रहा उस पर अटेम्प्ट लगा रहे हैं, थोड़ी देर किया उसके बाद छोड़ दिया, टाइम भी वेस्ट हुआ। अब मैं बोलूंगा कि अब पूरी Strategy को आप तीन भागों में बांट लीजिए। तीन भागों में पूरी Strategy को आपको बांटना है। कैसे बांटना है? पहली Strategy ये होगी कि पहले आपको इस साल तीन घंटे बीस मिनट मिल रहा है, सारे बच्चे टेस्ट तीन घंटे के हिसाब से दे रहे होंगे, I am sure, मैं तो दिलवा रहा हूं तीन घंटे के हिसाब से, सो that आपकी Planning तीन घंटे के हिसाब से हो, ट्वेंटी मिनट्स बोनस हो आपके लिए। तो आप पूरे पेपर को पढ़ने में खर्च कर दीजिए तीन से पांच minute, which is quite sufficient. Question मत करना कि तीन मिनट में नहीं हो पाता, मैं खुद ये सब करता हूं, ऐसा नहीं हूं कि मैं आके भाषण दे रहा हूं, मैं इसी फील्ड में हूं, यही काम करता हूं सुबह से शाम तक। तो ये तो आप मत बोलना कि नहीं हो पाएगा, पांच मिनट बहुत होते हैं, तीन मिनट में हो जाता आराम से। उसी दौरान आप इजी क्वेश्चन को ए, मीडियम को बी और टफ को सी कर लो, या कोई भी इस तरह से। आप पाएंगे कि बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री मिला के करीब पचास परसेंट ऐसे क्वेश्चंस हैं, यानी नब्बे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो इजी की कैटेगरी में आ जाएंगे, जो सीधे सीधे फैक्ट, जो फैक्चुअल बेस्ड होंगे या बहुत ही लीस्ट कैलकुलेशन होगा। अगर आपने इन ए कैटेगरी के क्वेश्चंस को एक घंटे में कर लिया, इसमें यह नहीं देखना है कि पहले बायोलॉजी निपटा लें फिर केमिस्ट्री निपटाएं फिर फिजिक्स, नो, तीनों में आएगा ये, मतलब तीनों में कुछ कुछ क्वेश्चंस होंगे, हो सकता है बायोलॉजी में ज्यादा हो, फिजिक्स में बहुत कम हो, बट टोटल थ्री सिक्सटी आ जाएंगे। फिर एक घंटे में इसको करिए, यानी एक घंटा जैसे खत्म होगा दिल को तसल्ली मिले कि मैंने नाइंटी क्वेश्चंस कर लिए हैं और मैं अब तीन सौ साठ नंबर पे पहुंच चुका या पहुंच चुकी हूं। अगले एक घंटे में आप ध्यान दीजिए बी कैटेगरी के क्वेश्चंस पे। बी कैटेगरी के क्वेश्चन मोटे तौर पे एक नॉर्मल बच्चे के लिए तीस परसेंट ऐसे क्वेश्चन होंगे, जो बचा हुआ पचास परसेंट उसका तीस परसेंट जो हल्का सा टफ लगेगा आपको, जिसमें कैलकुलेशन थोड़ा ज्यादा होगा, ऐसे फिफ्टी फोर क्वेश्चंस आएंगे। अगर इनको आपने फिर ये फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में होंगे, यानी दूसरा चक्कर लगेगा आपका, ऐसे क्वेश्चन को अगर आपने कर लिया जो ज्यादातर होंगे, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस सही है कि आप 360 कर चुके हो एक घंटे में, कॉन्फिडेंस लेवल हाई है, एक घंटे में आपने 50% काम कर लिया, जबकि 50% टाइम तो डेढ़ घंटे का है, कॉन्फिडेंस अप है, तो अब, अब कॉन्फिडेंस में कई कई टफ क्वेश्चंस भी हो जाते हैं। इससे आपको मिलेंगे fifty fifty four question into four, दो सौ सोलह नंबर, टू सिक्सटीन, और टोटल बन जाएंगे 576 मार्क्स। 576 नंबर मैक्सिमम स्टेट में स्टेट कोटा से सिलेक्शन हो जाता है, कुछ टॉप स्टेट्स को छोड़ के, या सिलेक्शन के पास तो पहुंच ही जाता है। तो कॉन्फिडेंस गजब का आ जाएगा आपके अंदर कि एक घंटा आपके पास बचा है and you are near to the selection और यू हैव सेलेक्टेड। अब रिमेनिंग कैटेगरी सी की आती है, टफ वाले क्वेश्चंस जो आपको देखने पढ़ के लगा कि नहीं होंगे, लेकिन आपने उसको छोड़ के रखा है, अब उन पे अटेम्प्ट करोगे। ऐसे क्वेश्चन सिर्फ 20% बचते हैं। अब इसमें से आप 5% भी निकाल दो तो भी आपके 9 क्वेश्चन हो जाते हैं, जिससे आपको मिल जाता है 36 मार्क्स के आसपास। आ, 5% क्वेश्चन निकालोगे 9 होंगे, 9 यानी 36 मार्क्स और बढ़ जाएंगे। अब 576 में 36 और बढ़ा लो तो ये हो जाते हैं 612, और 612 क्लोज यार किस ऑलमोस्ट सारे स्टेट में आपका सिलेक्शन है। और अगर आपने 20% के 20% टोटल कर लिए तो फिर तो मजे ही मजे हैं। मैं गारंटी के साथ देता हूं, जो टफ क्वेश्चंस लगते हैं ना कि नहीं होंगे, बड़े-बड़े लगते हैं, वो कुछ-कुछ क्वेश्चंस बहुत आसान होते हैं, सारे नहीं, कुछ-कुछ तो बहुत आसान होते हैं। पढ़ने की और टेंशन फ्री पढ़ने की ये डिफरेंस है बस उसमें। टेंशन फ्री होके पढ़िए आप, बिल्कुल दावे के साथ क्वेश्चन आपसे होने लगेंगे, ऐसा मैंने एक्सपीरियंस किया है। और अगर शुरू में क्वेश्चन गलत कर देंगे तो इजी क्वेश्चन टफ होने लगेंगे, ऐसा मैंने एक्सपीरियंस किया है। कल एक नई स्टोरी के साथ आऊंगा, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। 7:30 प्लीज जुड़िएगा मेरे से live. Thank you very much, bye bye.